नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। बेरोजगार युवाओं के लिए एक बार फिर से सुनहरे अवसर सामने आए हैं। दरअसल कांस्टेबल के पदों पर UP Police में भर्ती आई है। यह भर्ती कुल 60,244 पदों पर निकाले गए हैं। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 27 दिसंबर 2023 से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 जनवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website uppbp.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इस भर्ती आवेदन के लिए उम्मीदवारों से लिए जाने वाले आवेदन शुल्क के बारे में। तो उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में चार सौ रुपये लिए जाएंगे। वहीं आरक्षण की बात करें तो यह आर्थिक रूप से कमजोर लोग यानी ईडब्ल्यूएस को 10% तक का आरक्षण दिया जाएगा। ऐसे में उम्मीदवार के परिवार से सभी आय स्रोत को मिलाकर अधिकतम 8 लाख या इससे कम वार्षिक आय होने चाहिए। साथ ही ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र लगाने वालों को सर्टिफिकेट वित्तीय वर्ष 2023-24 के ही होने चाहिए, वरना वे इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। आइए अब बात करते हैं उम्मीदवारों की योग्यता के बारे में। तो इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों को किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से जरूरी है 10वीं और 12वीं की परीक्षा पास की हो। इसके अलावा DOEACC या NIELT society से कंप्यूटर में ओ स्तर का प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो या प्रादेशिक सेना में न्यूनतम 2 वर्ष की अवधि तक की सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडर कोर का भी, भी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, उन्हें खास तौर पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। चलिए अब जानते हैं उम्मीदवारों को मिलने वाले वेतनमान के बारे में। तो इस भर्ती में चयनित युवाओं को पे बैंड 5200 से 20,200, ग्रेड पे 2000 नए वेतनमान में पे मैट्रिक्स 21,700 रुपये के वेतन दिए जाएंगे। आइए अब जानते हैं उम्मीदवारों के उम्र सीमा के बारे में। तो उम्मीदवारों की मांग को देखते हुए यूपीपीआरपीबी द्वारा UP Police सिपाही भर्ती के लिए अधिकतम आयु सीमा में बढ़ोतरी की गई है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल के पदों पर सीधी भर्ती 2023 के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवारों को आयु सीमा में छूट दिए जाएंगे, जिसमें सामान्य वर्ग को 18 वर्ष से 25 वर्ष, महिलाओं को 18 वर्ष से 28 वर्ष और अन्य रिजर्व कैटेगरी को आयु सीमा में 18 वर्ष से 30 वर्ष किया गया है। चलिए अब जानेंगे उम्मीदवारों के भर्ती प्रक्रिया के बारे में। तो यह भर्ती दो स्टेज में की जाएंगी, जिसमें पहले स्टेज में लिखित परीक्षा होंगे तो वहीं दूसरे स्टेज में फिजिकल टेस्ट होने हैं। जो भी उम्मीदवार इस परीक्षा के लिए योग्य हैं उन्हें इस परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाएगी। परीक्षा को ऑफलाइन मोड में आयोजित किया जाना है। परीक्षा कुल 300 अंकों के लिए जाएंगे, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों की संख्या 150 होगी, तो वही सभी सवाल यहाँ 2 अंकों के होंगे। यदि एक भी गलती होती है तो नेगेटिव मार्किंग के रूप में 0.5 नंबर काट लिए जाएंगे। आइए अब आखिरी में हम आपको बताते हैं कि आखिर इस भर्ती के लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो बता दें कि इस भर्ती के आवेदन के लिए आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। आधिकारिक वेबसाइट की चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। साथ ही आवेदन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। आप चाहें तो यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। यहाँ आने के बाद आप इसके होम पेज पर आएंगे। यहाँ आने के बाद इसके लेटेस्ट नोटिस पर क्लिक करें, फिर आगे इसके अप्लाई लिंक पर क्लिक करें, फिर मांगे गए सभी जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दें, फिर आवेदन शुल्क का भुगतान करके सबमिट कर दें। आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। ध्यान रहे कि आवेदन प्रक्रिया शुरू करने से पहले एक बार इसके नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लें। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।